दोस्तों, अगर आपके YouTube channel पर 50 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं और फिर भी आपके YouTube channel पर अभी तक जो लाइव वाला फीचर है वो इनेबल नहीं हुआ है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको जो है उसका यहाँ पर सॉल्यूशन देने वाला हूँ कि कैसे आप अपने YouTube channel पर लाइव वाले फीचर को इनेबल कर सकते हो और लाइव वाले फीचर को इनेबल करने के लिए कौन कौन से क्राइटेरिया को आपको अपने चैनल पर कंप्लीट करना होता है, तब जाके आपका जो लाइव वाला फीचर है वो यहाँ पर इनेबल हो जाता है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आपके YouTube चैनल पर लाइव वाला फीचर इनेबल है या नहीं मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर नीचे लर्न मोर पे मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ और जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा ये मुझे यहाँ पर YouTube की एक ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर लेके आ चुका है और यहाँ पर जो है लाइव वाले फीचर को इनेबल करने के लिए कौन कौन से क्राइटेरिया की यहाँ पर जरूरत होती है, कौन कौन सी चीजें आपको अपने YouTube चैनल पर चेक करनी है, वो सारा कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। मैं एक एक करके आपको यहाँ पर सारी चीजें बता देता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले आपके YouTube चैनल पर यहाँ पर लिखा क्या है, एटलीस्ट 50 सब्सक्राइबर्स आपके YouTube चैनल पर कंप्लीट होने चाहिए। ठीक है, अगर आपके YouTube चैनल पर 50 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट नहीं है तो आपका जो लाइव वाला फीचर है वो यहाँ पर इनेबल नहीं होगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है कि अपने YouTube चैनल पर 50 सब्सक्राइबर्स को कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे क्या लिखा है, no live streaming restriction within the last 90 days on your channel. मतलब यहाँ पर जो है लास्ट 90 डेज में आपके चैनल पर किसी भी प्रकार से कोई भी स्ट्राइक यहाँ पर नहीं होनी चाहिए, कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक या फिर कोई भी यहाँ पर किसी भी तरीके से 90 डेज के अंदर आपके जो है यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन आपके YouTube चैनल पर नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अगर आपके YouTube चैनल पर जो है लास्ट 98 डेज में कुछ भी यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन है तो आपका जो लाइव वाला फीचर है वो यहाँ पर इनेबल नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर बात कर लेते हैं टू वेरीफाई your channel. मतलब आपको क्या करना है कि अपने YouTube चैनल को यहाँ पर वेरीफाई कराना है कुछ इस तरीके से। वन टाइम वेरिफिकेशन आपको जो है अपने YouTube चैनल पर कराना पड़ता है, तो आपको जो है कुछ इस तरीके से वन टाइम वेरिफिकेशन आपको अपने YouTube चैनल पर करा लेना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे लिखा है to turn on live streaming you may be needed to wait 24 hours before you can start your first live stream. मतलब अगर आपके चैनल पर YouTube चैनल पर यहाँ पर पचास सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं, कोई भी यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो आपको यहाँ पर अपने चैनल पर लाइव करने के लिए यहाँ पर चौबीस घंटे लगेंगे। आपको क्या करना है कि Live Stream पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको 24 घंटे लगेंगे और 24 घंटे बाद अगर आपके चैनल पर कोई भी दिक्कत नहीं होगी तो आपका जो Live Stream है वो यहाँ पर इनेबल हो जाएगा और आप अपने YouTube चैनल पर अपनी फर्स्ट लाइव को यहाँ पर कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद नीचे एक और पॉइंट लिखा है एन एंड्रॉइड फाइव पॉइंट डिवाइस और आईओएस में यहाँ पर एट प्लस डिवाइस आपका यहाँ पर होना चाहिए। अगर इससे लो का आपका डिवाइस है तो आपके जो YouTube चैनल पर लाइव का जो फीचर है वो यहाँ पर इनेबल नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको सारे पॉइंट्स यहाँ पर बता दिए कि आपको अपने YouTube चैनल पर लाइव फीचर को इनेबल करने के लिए कौन कौन से क्राइटेरिया को यहाँ पर कंप्लीट करना पड़ता है। मैं एक और बार आपको यहाँ पर शॉर्ट में बता देता हूँ। तो आपके चैनल पर 50 सब्सक्राइबर्स होने चाहिए, आपके YouTube चैनल पर 90 डेज में, लास्ट 90 डेज में कोई भी यहाँ पर आपके YouTube चैनल पर रिस्ट्रिक्शन किसी भी प्रकार से नहीं होनी चाहिए और यहाँ पर आपका जो चैनल है वो यहाँ पर वेरीफाई होना चाहिए। जैसे कि वन टाइम वेरिफिकेशन आपको यहाँ पर करना पड़ता है, अगर आपको नहीं करने आता नीचे वीडियो के लिंक दे दूंगा, आप देख के यहाँ पर कर लेना। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर अगर आपका सब कुछ यहाँ पर सही है तो 24 घंटे में आपका जो यहाँ पर लाइव वाला फीचर है वो यहाँ पर इनेबल हो जाता है, ठीक है। कुछ इस तरीके से मैं आपको फोटो लगा दूंगा, वो देख लीजिएगा। और यहाँ पर नीचे फाइव पॉइंट मतलब एंड्रॉयड में फाइव पॉइंट प्लस डिवाइस आपका यहाँ पर होना चाहिए, वर्जन यहाँ पर जो है फाइव पॉइंट होना चाहिए और यहाँ पर आईओएस में एट प्लस डिवाइस यहाँ पर आपका होना चाहिए, तब जाके आपका जो लाइव वाला फीचर है वो यहाँ पर इनेबल हो जाएगा। अगर इसके अलावा आपको कोई यहाँ पर दिक्कत आ रही है तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उसका सॉल्यूशन यहाँ पर आपको वीडियो बना के यहाँ पर दे दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर वीडियो में अगर कुछ भी समझ में नहीं आएगा तो कमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट किसी मजेदार वीडियो में।